नमस्कार दोस्तों, मैं रूबी सिंह आठिया और Mkh की इस वीडियो सीरीज में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, हमारा क्लास सिक्स का जो चैप्टर नंबर सेकंड है अक्षांश व देशांतर, इसका फर्स्ट पार्ट जो है हमारा अक्षांश, उनके बारे में सारी जानकारी हम ले चुके हैं। सेकंड जो हमारा पार्ट है देशांतर, तो दोस्तों यहाँ पर हम देशांतर की स्टडी करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग ये टॉपिक रहने वाला और देशांतर दोस्तों हमें समय की जानकारी देता है, समय की पूरी जानकारी कि किस तरह से हमारा जो समय है वो क्यों निर्धारित होता है, कहाँ से निर्धारित होता है और हमारे और दूसरे देशों की जो टाइम है उसमें अंतर क्यों रहता है, फिर हमारा जो फिक्स टाइम है वो कैसे पता चलेगा, अलग-अलग स्थानों पर कहीं सूर्योदय पहले हो जाता है, कहीं सूर्योदय बाद में होता है, तो इन सभी चीज़ों की जानकारी हमें कहाँ से मिलेगी, देशांतर से मिलेगी। तो फटाफट से हम देखते हैं कि देशांतर क्या होता है। तो सिंपल सी बात दोस्तों, देशांतर को वैसे तो समझ चुके थे, अगर फिर भी हम देखें कि ये जो हमारी पृथ्वी है इस पर ये जो ऊपर का बिल्कुल कोना है और जो नीचे का कोना है इसको हम क्या बोलते हैं, ध्रुव। नीचे का जो ध्रुव है उसको हम दक्षिणी ध्रुव बोलते हैं, उत्तर का जो ध्रुव है यानी ऊपर का जो ध्रुव है उसे उत्तरी ध्रुव बोलते हैं। और दोस्तों उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को जो मिलाने वाली रेखाएं होती हैं उनको हम क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं हम देशांतर। तो दोस्तों उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव के बीच में ये जो बिल्कुल बीच की लाइन है इसको बोला जाता है मध्यान्वय रेखा, या इसे ग्रीनविच रेखा भी कहते हैं, ग्रीनविच रेखा, और इसको जीरो डिग्री देशांतर भी कहते हैं। जीरो डिग्री देशांतर कह दें या ग्रीनविच रेखा कह दें या फिर मध्यान्वय रेखा कह दें, तो ये सारी की सारी एक ही चीज़ है, उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव को मिलाती है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन ये भी आता है कि इस रेखा को ग्रीनविच रेखा क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये रेखा जो है वो ग्रीनविच शहर से गुजरती है। ये जो रेखा है वो एक्चुअल में क्या है कि ग्रीनविच एक शहर है जहाँ से गुजरती है, इसलिए इस रेखा को क्या बोला जाता है, ग्रीनविच रेखा बोला जाता है। इतनी चीज़ हमें क्लियर हो गई है। उसके बाद दोस्तों ये है कि उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव के इधर का जो हिस्सा है उसे हम पश्चिमी हिस्सा बोलते हैं, पश्चिम यानी पृथ्वी का इधर का हिस्सा पश्चिम और उधर का हिस्सा क्या है, पूर्व है। अब दोस्तों पश्चिम की तरफ चलें तो जो देशांतर आएंगे उन्हें क्या बोलेंगे हम, पश्चिमी देशांतर। पूर्व की तरफ चलें तो जो देशांतर आएंगे हम उन्हें बोलेंगे पूर्वी देशांतर। तो दोस्तों इस रेखा के सापेक्ष किसी भी स्थान की जो कोणीय दूरी होगी उसे हम क्या बोलेंगे, देशांतर।
फॉर एग्जाम्पल, जैसे हम यहाँ पर चलें, पृथ्वी के इस कोने पर चलें, तो यहाँ से इसकी जो कोणीय दूरी मान लेते हैं कि ये टू डिग्री हो गई। इसका मतलब ये क्या हो जाएगी, टू डिग्री देशांतर हो जाएगी। मतलब कोई भी अगर हम बिंदु ले लें तो वहाँ की जो भी कोणीय दूरी होगी उसे हम क्या बोलेंगे, देशांतर बोलेंगे। और इसी तरह से जो भी बिंदु यहाँ पर होंगे, क्योंकि पृथ्वी बिल्कुल ऐसे बॉल की तरह होती है, तो बॉल की तरह अगर हम इस तरह से एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो पूरी लाइन की जो देशांतर है वो समान रहेंगे। तो इस तरह से कई रेखाएं खींच दी जाएगी, यहीं से लेकर के इस तरह की कई रेखाएं यहाँ पर बन जाएगी जिनके समान देशांतर होंगे। तो इन रेखाओं को क्या बोलते हैं दोस्तों, इन रेखाओं को देशांतर रेखाएं बोलते हैं। अब दोस्तों ये भी हमने पढ़ लिया था कि ये जीरो डिग्री जो बीच की है, इससे उधर और बिल्कुल इसके पीछे तक जाने में 180 पूर्व देशांतर रेखाएं होती है और इधर 180 पश्चिमी देशांतर रेखाएं होती है, ये हमने जान लिया था। तो दोस्तों पूर्व और पश्चिम की देशांतर रेखाएं क्या होती हैं ये हमने देख लिया। देशांतर रेखाएं क्या होती हैं, प्रधान मध्यान्वय रेखा क्या होती है, इसे प्रधान मध्यान्वय रेखा भी कहते हैं। तो इसके आगे अगर प्रधान लगाए तो वो भी सिंपल सी बात है कि सेम है। चलिए ये चीज़ें हमें समझ आ गई। अब दोस्तों ये जो देशांतर रेखाएं हैं, टोटल देशांतर रेखाएं कितनी होगी एक बार समझ लीजिए। थ्योरी इसकी जितने क्वेश्चन बनते हैं, क्या क्या आंसर होंगे उनके, सब चीज़ें हम यहाँ पर करने वाले हैं, पहले आप समझ लीजिए। चलिए सबसे पहले हमारे पास है कि देशांतर रेखाएं, टोटल देशांतर रेखाएं कितनी हो गई दोस्तों, 360 डिग्री हो गई, या फिर हम सिंपल सी बात करें कि 360 टोटल देशांतर रेखाएं हो गई। अब ये है दोस्तों हमारा सूर्य। अब सूर्य के सामने जब पृथ्वी एक चक्कर लगा देगी तो हमारा क्या हो जाएगा, एक दिन हो जाएगा। तो एक दिन में पृथ्वी कितने चक्कर लगाती है, एक चक्कर लगाती है। इस तरह से एक बार घूमती है, पूरी एक बार घूमती है, एक बार घूमती है, एक बार घूमती है। अब जब एक बार घूमेगी तो सूर्य के सामने से कितने देशांतर गुजरेंगे। अब ये मान लीजिए कि ये बीच वाला जो जीरो डिग्री देशांतर है इसको अगर घुमा दिया जाए तो मान लिया कि जीरो डिग्री देशांतर यहाँ पर आ गया, ठीक है, जीरो डिग्री देशांतर यहाँ पर आ गया, इधर भी 180 और पीछे वाले भी 180 है। ये जीरो वाला जो था इसको क्योंकि बॉल है तो इसको घुमा करके हम इसके सामने ले आए। अब यहाँ से ये शुरू हुई और एक चक्कर पूरा निकाल करके जीरो डिग्री वापस यहाँ पर आ गया। तो एक दिन में इसने कितना घुमा, इसने घुमा 360 डिग्री। इसका मतलब क्या है दोस्तों कि एक दिन यानी 24 घंटे, 24 घंटे में ये कितना डिग्री, कितने देशांतर घूमी? 360 देशांतर ये घूम चुकी है। अगर हम बात करें 24 घंटे की और अगर हम बात करें एक घंटे की, अगर 24 घंटे में 360 डिग्री घूमती है धरती तो एक घंटे में कितनी डिग्री घूमेगी? तो दोनों को 24 से भाग दे दें, इसको 24 से भाग दिया, एक आ गया, इसको 24 से भाग दे, 360 डिग्री बाई चौबीस, चौबीस से काटे तो 60 आता है और यहाँ पर अगर 24 से काटे तो छः चौके चौबीस होते हैं चार। अब इसको काटा तो कितना आ गया? पंद्रह डिग्री। यानी एक घंटे में पृथ्वी जो है वो कितने देशांतर घूम जाती है? पंद्रह डिग्री देशांतर घूम जाती है। इतना आपको क्लियर हो गया होगा। बहुत ही सिंपल सी बात है। 24 घंटे में 360 घूमती है, एक घंटे में 360 बटे चौबीस और 24 से भाग दिया तो 15 आ गया, मतलब एक घंटे में पृथ्वी कितने डिग्री घूमती है? 15 डिग्री घूमती है। अब एक घंटे की बात नहीं, हम एक घंटे में कितने मिनट होते हैं? तो एक घंटे में भाई सिंपल सी बात है, एक घंटे में 60 मिनट होते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि पृथ्वी 15 डिग्री घूमने में कितना समय लगाती है? 60 मिनट। अब हम देखते हैं कि एक डिग्री घूमने में वो कितना समय लगाएगी। एक डिग्री घूमने में कितना समय लगाएगी? दोनों को पंद्रह से भाग दिया, इसको पंद्रह से भाग दिया, एक आ गया, इसको पंद्रह से भाग दिया तो साठ बटे पंद्रह कितने आ गए? ये आ गए चार मिनट। मतलब कुल मिलाकर के पृथ्वी जो है एक डिग्री देशांतर घूमने में कितना समय लगाती है? चार मिनट लगाती है। अब दोस्तों हर जगह का स्थानीय समय अलग-अलग होता है, कैसे? यहाँ पर ये चीज़ देखना ज़रूरी है। अब थोड़ा सा इसको समझते हैं हम। एक चीज़ हमें क्लियर हो गई कि पृथ्वी जो है वो एक डिग्री घूमने में कितना समय लेती है? चार मिनट का समय लेती है। एक चीज़ हमें क्लियर हो गई। चलिए अब दोस्तों क्या हुआ कि ये जो पृथ्वी है ये सूर्य के सामने से गुजर, गुजरती है। ये है पश्चिमी और ये है पूर्व। अब दोस्तों पश्चिम से पूर्व की तरफ ये जब यूँ घूमती है तो जो हिस्सा सूर्य के सामने से निकलता जाता है वो समय गुजरता जाता है, ऐसा हम मानते हैं। अब मान लीजिए कि यहाँ पर जो है ये रेखा थी जीरो डिग्री देशांतर, जीरो डिग्री देशांतर गई, उसके बाद चार मिनट में एक डिग्री देशांतर इसके सामने आ जाएगी, अगले चार मिनट में दो डिग्री देशांतर, अगले चार मिनट में तीन डिग्री देशांतर, इस तरह से 360 जब ये घूमती है तो कितने घंटे हो जाते हैं? 24 घंटे हो जाते हैं और दिन नया शुरू हो जाता है। इसका मतलब नया दिन कहाँ से शुरू होता है? नया दिन शुरू होता है जीरो डिग्री देशांतर से। इसको हम एक एग्जाम्पल थोड़ा सा इसको विजुअलाइज करके समझते हैं कैसे। अब दोस्तों मान लिया, ये वैसे तो इसकी छड़ है, ये ग्लोब है, मान लिया कि ये एक बार इसकी छड़ है, मान लिया कि ये क्या है, सूर्य है, मान लिया एक बार कि ये सूर्य है, सूर्य को ये माना है हमने। अब ये जो पृथ्वी है इसकी जो सॉरी इसको सूर्य मान लेते हैं। मान लीजिए कि ये जो इसका जो स्टैंड है वो हमारा सूर्य है। अब सूर्य की बात करें तो मान लीजिए कि ये जो है हमारी ये ज़ीरो डिग्री देशांतर है। अब ये सूर्य के सामने है, बिल्कुल सूर्य के सामने है। अब सूर्य के सामने से जैसे ही ये घूम करके पूरा चक्कर लगा के वापस इसके सामने आएगी तो इसको क्या हो जाएँगे, 24 घंटे कंप्लीट हो जाएँगे, एक दिन हो जाएगा। अब दोस्तों अगर कोई जो स्थान है, मान लीजिए यहाँ पर एक स्थान है और यहाँ पर एक स्थान है, मान लीजिए कि एक जनवरी से हम शुरू करते हैं तो यहाँ पर एक चक्कर स्टार्टिंग में जब बिल्कुल स्टार्टिंग से चले तो ये जो है एक जनवरी हुई, एक जनवरी कंप्लीट हो गई और यहाँ पर ये आ गया। अब अगर देखें थोड़ा सा आगे चला गया तो इससे जो आगे चला वहाँ पर तो क्या हो गया, दूसरा चक्कर शुरू हो गया, यानी यहाँ पर तो दो जनवरी आ गई। लेकिन इस जगह की बात करें तो इस जगह का अभी तक एक ही चक्कर हुआ है तो यहाँ पर तो एक जनवरी ही रहेगी। इसका मतलब क्या है कि ये जो रेखा है ज़ीरो डिग्री देशांतर, उसके पूर्व में अगर जाएँ, उसके पूर्व में अगर जाएँ तो वहाँ पर जो है नया दिन हो जाता है। यानी अगर हम ज़ीरो डिग्री देशांतर के पूर्व में जाएँ तो अगला दिन आ जाता है, पश्चिम में जाएँ तो पिछली तारीख ही रहती है। मतलब समय का, नए दिन का निर्धारण कौन करता है, ज़ीरो डिग्री देशांतर करता है। ये चीज़ हमें समझ आ गई है। अगर इसे इधर कोई स्थान है वो सूर्य के सामने से अब तक गुजरा नहीं है तो वहाँ नया दिन नहीं आया, लेकिन ज़ीरो डिग्री देशांतर के उधर वाला जो जगह है वहाँ पर नया दिन आ गया है। ये चीज़ हमें क्लियर हो गई। अब दोस्तों ज़ीरो डिग्री देशांतर जिस समय सूर्य के सामने होती है उस समय नया दिन होता है और उस समय बज रहे होते हैं रात के बारह। रात के बारह बजते हैं, लेकिन वो होते क्या हैं, बारह ए एम होते हैं, यानी दिन के बारह बजते हैं। अब जैसे ही एक, एक डिग्री देशांतर सूर्य के सामने आएगी तो बारह बजकर चार मिनट हो जाएँगे। जैसे ही दो डिग्री देशांतर आएगी बारह बजकर आठ मिनट हो जाएँगे। जैसे ही तीन डिग्री सामने आएगी बारह बजकर बारह मिनट हो जाएँगे। तो आपको चीज़ क्लियर हो गई होगी कि जैसे जैसे ज़ीरो डिग्री देशांतर के बाद देशांतर आगे आगे बढ़ते जाते हैं, वैसे वैसे जो समय है वो आगे आगे बढ़ता जाता है। अब दोस्तों सभी की अलग अलग देशांतर हैं। मान लीजिए कि यहाँ पर कोई स्थान है ए, यहाँ पर कोई स्थान है बी, तो ए स्थान और बी स्थान एक ही देशांतर पर है, तो इन मान लीजिए कि ये तीन डिग्री देशांतर पर है, तीन डिग्री देशांतर पर है तो यहाँ पर समय कितना होगा, बारह बजकर बारह मिनट होगा जब ये सूर्य के बिल्कुल सामने होगी, यानी जब इनका सूर्योदय हो गया तो इनका सूर्योदय कब होगा, जब बारह बजकर बारह मिनट हो जाएँगे सुबह के। लेकिन दोस्तों अगर मान लीजिए कि हम यहाँ पर चले जाएँ सी स्थान पर, तो इनके बीच में देशांतर का काफ़ी अंतर है, तो ए बी और सी का अंतर जो है इनमें समय का अंतर आएगा।
ठीक है, तो इस तरह से हम समझ गए कि देशांतर में अगर परिवर्तन होता है तो समय में परिवर्तन होता है। अब इस तरह से देखा जाए तो हर जगह का जो समय है वो अलग अलग होगा। मान लीजिए यहाँ पर कोई देश है, ए देश है, यहाँ पर कोई देश है, क्यू देश है, यहाँ पर कोई देश है, आर देश है, यहाँ पर जो देश है पी मान लेते हैं। तो पी, क्यू और आर तीनों देशों का अलग अलग समय सूर्योदय होगा और तीनों में अलग अलग समय होगा, क्योंकि हम अलग अलग समय की गणना कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो इनका अलग अलग समय होगा, इस समय को बोला जाता है वहाँ का स्थानीय समय। क्या बोला जाता है दोस्तों? वहाँ का स्थानीय समय। अब सिंपल सी बात है कि एक देश इतना बड़ा है, एक देश इतना बड़ा है, यहाँ से कई सारे देशांतर गुजर रहे हैं, तो यहाँ पर तो अलग-अलग जगह का समय अलग-अलग होगा। अब आप थोड़ा सा सोच करके देखिए कि हम भारत में रहते हैं, दिल्ली में अलग समय है, बॉम्बे में अलग समय है, आपके शहर में अलग समय है, आप जहाँ भी रहते हैं आपके जो मामा जी हैं या आपके ताया जी हैं उनके शहर में अलग समय है। अब आप अगर समय की बातें करें कि हाँ जी कितने बजे आओगे आप, हाँ जी कितने बजे जाओगे, आपकी ट्रेन कितने बजे चलेगी, तो इस तरह बहुत कन्फ्यूज़न हो जाएगा। हमारा चार बजे उनका चार बजे अलग अलग होगा। तो इसके लिए क्या करते हैं कि प्रत्येक जो देश है वो अपना एक फिक्स मान लेते हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए हम उस समय को मानेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर हम भारत को लें, अभी समझ लीजिए आप सभी चीज़ें अगर आपको समझ आ गई तो फिर आपको दिक्कत नहीं आएगी। अब चलिए यहाँ पर भारत में से कई सारे देशांतर यूँ गुजरते हैं, बिल्कुल गुजरते हैं, चलिए बहुत अच्छे। लेकिन दोस्तों हमने क्या मान लिया कि जो बिल्कुल बीच वाली देशांतर है भारत की, उस देशांतर को मान लिया कि हम तो इसके समय को मानेंगे। और ये जो देशांतर है वो क्या है, साठ बयासी डिग्री तीस मिनट हमने मान लिया कि ये जो देशांतर है हम इसके जो है समय को मानेंगे और इसको भारत की क्या बोला जाता है, तो दोस्तों इसको जो है भारत की मानक समय रेखा कहते हैं। और ये जो है बयासी डिग्री तीस मिनट जो है ये ग्रीनविच रेखा से कितनी डिग्री पर दूर है, कितनी डिग्री पर दूर है, क्योंकि वो तो क्या है ग्रीनविच रेखा तो क्या है ज़ीरो डिग्री है, तो ज़ीरो डिग्री और बयासी डिग्री तीस मिनट इतना अंतर है ग्रीनविच रेखा और भारत की मानक समय रेखा में। और इनमें समय का कितना अंतर आता है, तो इनमें साढ़े पाँच घंटे समय का अंतर आता है। इसी वजह से हमारा जो सूर्योदय है वो बारह बजे नहीं होता, हमारा जो सूर्योदय है बारह बजे से साढ़े पाँच घंटे लेट, यानी साढ़े पाँच बजे सूर्योदय हमारा माना जाता है लगभग लगभग इस लाइन पर। अब अगर हम इसके और पश्चिम में रहते हैं तो हमारा सूर्योदय और लेट होगा। मान लीजिए कि अगर आप राजस्थान में रहते हैं तो इस रेखा के काफ़ी समय बाद आपका सूर्योदय होगा, क्योंकि ये क्या है, पृथ्वी गोल है तो वो धीरे धीरे सूर्य के सामने आ रही है। तो धीरे धीरे सूर्य के सामने आ रही है तो पहले जो यहाँ पर है वो चीज़ सूर्य के सामने आएगी, फिर जो बाद वाली है वो आएगी। तो इसका मतलब हमारा जो सूर्योदय वो होगा वो कितने बजे होगा, साढ़े पाँच के बाद छः, साढ़े छः, सात बजे तक होगा। तो यही ये रीज़न है कि भारत में जो पूर्व की तरफ जो क्षेत्र स्थित है वहाँ पर सूर्योदय पहले होता है, पश्चिम में जो क्षेत्र स्थित है वहाँ पर सूर्योदय बाद में होता है। क्यों? क्योंकि पृथ्वी जो है वो पश्चिम से पूर्व की तरफ जा रही है, पूर्वी हिस्सा सूर्य के सामने जल्दी आएगा, पश्चिमी हिस्सा बाद में आएगा। अब दोस्तों आपने दिन कैसे अगला चेंज होता है ये तो आपने समझ लिया, सूर्योदय पहले कहाँ पर होगा ये तो आपने समझ लिया। अब हम देखते हैं कि समय में अंतर कैसे होता है। तो दोस्तों सिंपल सी बात है, इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, वही चीज़ हम दोबारा से देखते हैं, बस थोड़ा सा उसको अच्छे से देखेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये सूर्य है और यहाँ पर जो है हमारी क्या है, ज़ीरो डिग्री वाली देशांतर है। अब दोस्तों जैसे ही ये ज़ीरो डिग्री वाली देशांतर आगे जाएगी, यानी चार मिनट होंगे, जैसे ही जैसे ही चार मिनट आगे बढ़ेगा समय, वैसे ही ज़ीरो डिग्री देशांतर जो है वो आगे चली जाएगी और यहाँ पर कौन सी देशांतर आ जाएगी, यहाँ पर वन डिग्री देशांतर आ जाएगी। अब दोस्तों क्या है कि वन डिग्री देशांतर पर तो क्या होगा, बारह बजे होंगे, लेकिन ज़ीरो डिग्री देशांतर जो आगे चली गई है, ज़ीरो डिग्री देशांतर जो आगे चली गई है वहाँ पर क्या बजेंगे, वहाँ पर बारह बजकर के चार मिनट हो गए होंगे, क्योंकि वो सूर्योदय के आगे पहुँच चुकी है चार मिनट। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। जब दो डिग्री इसके सामने आएगी तब क्या होगा, वन डिग्री पर तो बारह बजकर चार मिनट और जीरो डिग्री और घूम जाएगी, और एक डिग्री घूम जाएगी जीरो डिग्री, तो इसका मतलब क्या है कि वहाँ पर चार चार मिनट ऐसे समय बढ़ता जाएगा। मतलब क्या है कि सूर्य के इधर अगर जाए तो समय में चार चार मिनट घटता जाता है और सूर्य के उधर अगर चले जाए तो चार चार मिनट बढ़ता जाता है। ये चीज़ हमें क्लियर हो गई। तो यहाँ पर दिन और रात का निर्धारण कैसे होता है, सूर्य सॉरी दिन और रात का नहीं, माफ़ कीजिएगा, कि अगले दिन का निर्धारण कैसे होता है, तो सूर्य से होता है। जैसे ही क्रॉस हुई वैसे ही वहाँ पर अगला दिन हो जाएगा। ये चीज़ हमें क्लियर हो गई। डेट कैसे बदलती है, तो डेट बदलती है कि अगर जीरो डिग्री देशांतर इसके सामने है तो जीरो डिग्री देशांतर से उधर तो अगला दिन है और इधर जो है पिछला दिन है। ये चीज़ हमें क्लियर हो गई। इसके बाद दोस्तों सिंपल सी बात है कि अगर हम पूरब की पूरब की तरफ जा रहे हैं तो वहाँ पर चार डिग्री का समय, सॉरी एक डिग्री के साथ चार मिनट बढ़ते जाएंगे। अगर हम पश्चिम की तरफ आ रहे हैं तो वहाँ पर एक डिग्री के साथ चार मिनट का समय घटता जाएगा। तो ये आपको याद रखना है कि पूरब की तरफ अगर हम आते हैं तो वहाँ पर एक डिग्री के साथ चार मिनट का समय जो है वो क्या हो जाएगा, जोड़ा जाएगा, क्योंकि वो तो आगे जा रहा है। और अगर पश्चिम की बात करें तो पश्चिम में एक डिग्री के साथ चार मिनट का समय जो है वो घटाया जाएगा। ये होता है हर किसी देशांतर का अपना अपना स्थानीय समय। तो आपसे पूछ लिया जाए कि स्थानीय समय का निर्धारण कैसे किया जाता है, तो वो किया जाता है उसकी देशांतर से। चलिए एक चीज़ तो हमें क्लियर हो गई। अब वो पूछता है, यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि ऐसा क्यों होता है कि जैसलमेर जैसलमेर में जब सात बजकर चालीस मिनट होते हैं तब जयपुर में आठ बज चुके होते हैं। स्थानीय समय की बात हम करें, स्थानीय समय अगर देशांतर के अकॉर्डिंग देखें, मानक समय जो है, घड़ी जो है वो अलग दिखाती है, वो एक अलग बात है, लेकिन अगर मानक समय को छोड़ करके स्थानीय समय देखा जाए तो जैसलमेर में जब सात चालीस बजेंगे तब जयपुर में कितने बजेंगे, आठ बजेंगे। तो ऐसा क्यों होता है? तो दोस्तों सिंपल सी बात है कि जयपुर कहाँ है। अगर राजस्थान का मैप देखा जाए तो जयपुर जो है वो कहाँ है, जयपुर है जी, जयपुर तो है पूर्व में, और जैसलमेर कहाँ है, पश्चिम में। अब जैसलमेर से जयपुर जाएं तो हम पूर्व में जा रहे हैं, पूर्व में जा रहे हैं तो चार मिनट का समय हमें जोड़ना है। तो दोस्तों सिंपल सी बात है कि जैसलमेर और जयपुर के बीच में पाँच डिग्री देशांतर का फर्क है। पाँच डिग्री देशांतर का फर्क मतलब एक डिग्री में जब चार मिनट बढ़ जाता है तो पाँच डिग्री में कितना बढ़ेगा, बीस मिनट बढ़ेगा। और जब बीस मिनट हम पूर्व की तरफ जाएंगे तो सात चालीस में बीस जोड़े आठ बज जाएंगे। तो यही रीज़न है कि जब जैसलमेर से जयपुर अगर हम देखें दोनों में अंतर क्यों है, क्योंकि दोनों में पाँच डिग्री देशांतर का अंतर है। और अगर हम पूर्व की तरफ जाते हैं तो जोड़ा जाता है समय, इसलिए बीस मिनट जुड़ जाएंगे जयपुर जाने में, मतलब जयपुर के समय में। चलिए ये चीज़ हमें क्लियर हो गई। अब दोस्तों अगर इस तरह से हो जाए कि जैसलमेर जयपुर सब चीज़ों का जो समय है वो अलग-अलग हो जाए, तो उसके लिए हम पढ़ चुके हैं कि जो साढ़े बयासी डिग्री होती है उसको मानक समय रेखा जो है वो मान लिया जाता है। ये चीज़ हमें क्लियर हो गई है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट फिर हम देखते हैं इसकी थ्योरी कि कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं और कैसे हम उनका आंसर देते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर जो है ये मेन तीन क्वेश्चंस जो है इंपॉर्टेंट बनते हैं। पहला क्वेश्चन की प्रधान मध्याह्न रेखा किसे कहते हैं, दूसरा क्वेश्चन की देशांतर रेखाएं किसे कहते हैं, तीसरा क्वेश्चन की भारत की मानक समय रेखा किसे कहते हैं। स्थानीय समय, मानक समय, इन बारों इनके बारे में हमने पढ़ लिया है। इसके अलावा छोटे क्वेश्चंस बन सकते हैं, जैसे एक डिग्री अगर हम पूर्व की तरफ जाएं तो समय घटेगा या बढ़ेगा, कितना घटेगा या बढ़ेगा। इसी तरह से जैसलमेर और जयपुर से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है। इसके अलावा पूर्व और पश्चिम में सूर्य के सामने कोई है तो सूर्योदय कहाँ पर पहले होगा, कहाँ पर बाद में होगा, तो ये सारी चीज़ें हमने वहाँ पर डिस्कस कर ली हैं। अगर वहाँ पर कोई क्वेश्चन आता है तो आप अच्छे से उसको बता सकते हैं। चलिए अब ये जो तीन थ्योरेटिकल क्वेश्चन है उनको देख लेते हैं। प्रधान मध्याह्न रेखा किसे कहते हैं? तो दोस्तों सिंपल सी बात कि पृथ्वी पर उत्तर से दक्षिण ध्रुव तक जो लंबवत रेखा या खड़ी रेखा जिसे मध्य भाग में खींचा जाता है प्रधान मध्याह्न रेखा कहलाती है और इसे ग्रीनविच रेखा भी कहते हैं क्योंकि ये ग्रीनविच शहर से गुजरती है। चलिए बहुत ही अच्छे सेकेंड क्वेश्चन अगर बात करेंगे देशांतर रेखाएं किसे कहते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं कि देशांतर किसको कहते हैं, फिर हम देखेंगे कि देशांतर रेखाएं किसको कहते हैं। ग्रीनविच रेखा से पूर्व पश्चिम में स्थित किसी भी स्थान की कोणीय स्थिति देशांतर कहलाती है। अब देखिए यहाँ पर क्या है कि ये हमारी ये हमारी जीरो डिग्री देशांतर रेखा है। अब इसने क्या कहा है कि ग्रीनविच रेखा जो है उससे पूर्व पश्चिम में स्थित कोई भी स्थान, अब यहाँ पर पूर्व पश्चिम में स्थित कोई भी स्थान हमने ले लिया, मान लीजिए ये ले लिया, तो यहाँ पर इससे जो स्थिति होगी वो क्या होगी, मान लीजिए ये एक डिग्री है, ये मान लीजिए दो डिग्री है, ये मान लीजिए चार डिग्री है। तो इस तरह की जो कोणीय दूरियां हो जाएंगी, मतलब जो कोणीय स्थिति हो जाएगी उसको हम क्या बोलते हैं, देशांतर बोलते हैं। अब यहाँ पर जो भी इस तरह से यहाँ पर जो भी देशांतर होंगे उन सबकी कोणीय दूरियां जो है वो इस तरह से लगभग समान रहेगी। तो उनकी जो स्थिति है वो लगभग इस तरह से आएगी कि यहाँ पर जो भी इस तरह से जो भी देशांतर होंगे उनकी स्थितियां समान होगी। और इन सभी देशांतर को अगर मिला दिया जाए तो क्या बनती है, ये बनती है देशांतर रेखाएं। तो सिंपल सी बात कि यहाँ तक तो हमने देशांतर को परिभाषित कर दिया, फिर हम देशांतर रेखाओं को परिभाषित करते हैं। देखिए थोड़ा ध्यान से कि ग्रीनविच रेखा से पूर्व पश्चिम में स्थित किसी भी स्थान की कोणीय स्थिति देशांतर कहलाती है। देशांतर की कुल संख्या 360 होती है। समान देशांतरों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं, देशांतर रेखा कहते हैं। यह रेखाएं उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव तक खींची जाती है, मतलब ऊपर के ध्रुव से लेकर के नीचे के ध्रुव तक खींची जाती हैं। ये हमें समझ आ गया। उसके बाद हमने देखा कि अलग-अलग सम-, अलग-अलग स्थानों का स्थानीय समय अलग-अलग होता है। तो उसके लिए भारत में, क्योंकि भारत से भी कई सारे देशांतर गुजरेंगे तो भारत में भी अलग-अलग समय होगा। तो अब इसको, इस समस्या को सुलझाने के लिए क्या किया गया कि एक देश में अलग-अलग स्थानों के अलग-अलग स्थानीय मान हो सकते हैं। इस समस्या को सुलझाने के लिए उस देश के मध्य भाग से गुजरने वाली एक समय रेखा को उस पूरे देश की मानक रेखा मान लिया जाता है। तो ऐसे ही भारत में किया गया कि भारत के बीचों बीच, लगभग बीचों बीच गुजरने वाली जो रेखा थी साढ़े बयासी डिग्री, बयासी डिग्री तीस मिनट जो थी, उसे क्या मान लिया गया, भारत की मानक समय रेखा मान लिया गया। चलिए ये समझ आ गया हमें।
जो ग्रीनविच रेखा से साढ़े पाँच घंटे जोड़ने पर प्राप्त होती है। मतलब हमारे पास जो समय है वो साढ़े पाँच घंटे ज़्यादा है हमारा समय किससे? ग्रीनविच रेखा से। तो भारत की मानक समय रेखा कौन सी है? बयासी डिग्री तीस मिनट। तो चलिए दोस्तों, होपफुली ये जो सेकंड पार्ट है ये आपको समझ आया होगा। देशांतर, समय, सूर्योदय से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होंगे, जितनी भी क्वेरीज होंगी आपकी क्लियर हो गई होंगी। तो इसी के साथ ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम नेक्स्ट चैप्टर के साथ। सो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, सब्सक्राइब जरूर करिएगा चैनल को। इसके साथ all the best for your self studies.